हेलो गाइज, आज हम लोग ratio and proportion पे पार्ट फोर पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले तीन लेक्चर्स ratio and proportion पे मैं पहले बना चुका हूँ। अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें प्लीज़ पहले देख लीजिए। उनकी लिंक सारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप वहाँ से डायरेक्टली जाके भी उन्हें देख सकते हैं या फिर आप चैनल के playlist में भी जाके उन्हें देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग ratio and proportion में एक इंपॉर्टेंट टाइप के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनको सॉल्व करना सीखेंगे। देखिए, एक क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा जाता है जिसमें कि गिवन होता है कि कुछ एक थैला है, एक बैग है जिसमें कुछ सिक्के हैं जो कि एक रुपए के हैं, पचास पैसे के हैं और पच्चीस पैसे के हैं। कुछ इस तरह से क्वेश्चन होता है। इस तरह के सिक्के होते हैं और उसमें क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि पचास पैसे के कितने सिक्के हैं या फिर पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं या एक रुपए के कितने सिक्के हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है इस टाइप से। अब इस क्वेश्चन में दो टाइप होते हैं, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन भी कई बार बनता है तो उसमें कंफ्यूजन बहुत होता है लोगों को। तो दो टाइप अगर आप समझ लेंगे तो फिर क्वेश्चन में कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, पहले टाइप में क्या होता है, क्वेश्चन में टोटल अमाउंट गिवन होता है। टोटल अमाउंट बोले तो कि कितने रुपए टोटल उसके पास थे, ये गिवन होता है। और क्या गिवन होता है कि जो कॉइन्स हैं, कॉइन्स के नंबर्स की ratio गिवन होता है। कॉइन्स कितने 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 ratio कितने नंबर्स में है, ये ratio गिवन होता है। तो ये टाइप वन में आता है। टाइप टू में आपका क्या आता है कि टोटल गिवन होता है कि सिक्कों की संख्या कितनी है, कॉइन्स का टोटल नंबर कितना है वो गिवन होता है। और हर एक कॉइन का, जैसे एक रुपये, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, इन कॉइन्स का टोटल जो वैल्यू होगा उस वैल्यू का ratio गिवन होता है। ठीक है, तो दो टाइप से मैंने क्वेश्चन आपको बताया कि क्वेश्चन किस तरह से पूछ सकता है। या तो टाइप वन में कैसा होगा कि टोटल अमाउंट गिवन होगा, कि बोलता है कि हज़ार रुपए हैं और एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्कों के फॉर्म में उसके पास कुछ हज़ार रुपए हैं, तो बोलता है कि इनके कॉइन्स की संख्या यानी कि सिक्के जो हैं वो कितनी ratio में है कि एक रुपये कितने सिक्के हैं, पचास पैसे कितने सिक्के हैं, पच्चीस पैसे के। तो वो एक जब सिक्कों की संख्या ratio गिवन हो तो वो इस तरह से होगा कि सिक्कों की संख्या जो है वो इस ratio में है। और दूसरा टाइप क्या हो सकता है कि उसमें क्या है, टोटल सिक्कों की संख्या है कि हज़ार रुपए ना बोल के वो क्या बोलेगा कि दो सौ सिक्के हैं कुछ टोटल मेरे पास, और उसमें क्या है कि जो उनकी वैल्यू है वो वैल्यू का ratio, यानी कि एक रुपए के कुछ सिक्के होंगे तो उससे जो वैल्यू बन रही होगी, जो पचास पैसे के कुछ सिक्के होंगे उनसे जो वैल्यू बन रही होगी, तो उन वैल्यूज़ का ratio यहाँ पर गिवन होगा। तो वो टाइप सेकेंड में आएगा। तो हम दोनों को सॉल्व करना सीखेंगे। तो सबसे पहले टाइप वन को सॉल्व करना चलिए सीखते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन इस पे लेते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी बक्से में एक सौ अस्सी रुपए हैं टोटल, ठीक है, एक सौ अस्सी रुपए गिवन है, जो कि किस फॉर्म में है, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के के फॉर्म में। ठीक है, देखिए क्या बोला हो गया क्वेश्चन में कि टोटल वन एट्टी रुपीज है और किस फॉर्म में है, वन रुपी फिफ्टी पैसे एंड ट्वेंटी फाइव पैसे के फॉर्म में है। अब देखिए क्या बोल रहा है कि सिक्के के जिनका अनुपात किस में है, दो अनुपात तीन अनुपात चार में है। ठीक है, जो सिक्के हैं उनका अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार में है, तो पचास पैसे वाले सिक्के की संख्या कितनी है, तो पचास पैसे के जो कॉइन्स हैं उनका नंबर आपको बताना है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं चलिए वो समझ लेते हैं। देखिए आपको ये पता है कि टोटल कितने हैं, वन एट्टी रुपीज़ है मेरे पास। ठीक है, अब वन रुपी का एक कॉइन होगा, एक फिफ्टी पैसे का कॉइन होगा और एक कॉइन किसका होगा, ट्वेंटी फाइव पैसे का, ठीक है। और ये किस अनुपात में होगा, दो अनुपात तीन अनुपात चार में होगा, ठीक है। दो अनुपात तीन अनुपात चार में आपके पास है। और आपको पूछा क्या गया है, पचास पैसे वाला सिक्के बताना है कितना है। तो देखिए मैं को ये पता है कि जो ये एक रुपए का जो सिक्का होगा वो अगर दो होगा तो पचास पैसे के सिक्के कितने होंगे, तीन होंगे, और पच्चीस पैसे के कितने होंगे, चार होंगे, ठीक है। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि ये जो ratio है, हालाँकि ratio जो होता है वो उसमें कुछ भी मल्टीप्लाई करते हैं वो ratio सेम रहता है, तो ये मानता हूँ कि मैं यही ratio अगर असल में रहा होगा तो कितना मेरे पास टोटल रुपया होता। देखिए सब चीज़ों को मैं किस में कन्वर्ट कर लेता हूँ, पैसे में चलिए कन्वर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो एक रुपए में कितने पैसे, सौ पैसे, तो दो अगर दो कॉइन्स होंगे सौ पैसे के तो मेरे पास टोटल पैसे कितने हो गए, दो सौ, ठीक है। तीन तीन कॉइन्स होंगे पचास पैसे के, टोटल कितने हो जाएँगे, डेढ़ सौ पैसे, और पच्चीस पैसे के चार कॉइन्स होंगे तो टोटल पैसे कितने होंगे, सौ पैसे। तो देखिए टोटल मेरे पास पैसे कितने हो गए, दो सौ, तीन सौ, चार सौ और साढ़े चार सौ। मेरे पास साढ़े चार सौ पैसे हैं अगर ये ratio करेक्ट है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि वन एट्टी रुपीज होने चाहिए टोटल, तो वन एट्टी रुपीज को भी पैसे में कन्वर्ट कर लीजिए, कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार टोटल पैसे मेरे पास हो गए, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग कितने पैसे होने चाहिए थे, साढ़े चार सौ पैसे, सवाल में कितने हो गए, अट्ठारह हजार पैसे, ठीक है। तो एक पैसे की वैल्यू, एक की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, पैंतालीस दूनी नब्बे, पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी, ठीक है। तो एक की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, चालीस, यानी कि जो मेरा ratio है अगर मैं इसमें चालीस का मल्टीप्लाई कर दूं तो वो असल वैल्यू मुझे दे देगा, ठीक है। तो इसमें देखिए पचास पैसे की वैल्यू पूछा किसका गया, पचास पैसे वाले सिक्के की संख्या पूछी गई है, तो पचास पैसे वाले सिक्के की संख्या कितनी है, तीन थी, तो तीन की वैल्यू निकाल लूंगा मैं सीधे से, तो तीन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चालीस का मल्टीप्लाई करूंगा तीन से तो कितनी आ जाएगी, एक सौ बीस। तो पचास पैसे वाले सिक्के की संख्या कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस। अब देखिए इसमें क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, या तो वो पच्चीस पैसे वाले सिक्के की संख्या पूछता तो वो कितनी हो जाती, चार से मैं मल्टीप्लाई करता चालीस का एक सौ साठ, या फिर दो एक रुपए वाले सिक्के की संख्या पूछता तो वो कितनी होती, तो दो है वो, तो दो से कितना आ जाएगी मेरी वैल्यू, अस्सी, ठीक है। या तो वो इस तरह से पूछता है, या फिर वो क्या पूछता है कि कुल सिक्के जो है वो कितने थे। इसी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि कुल सिक्के कितने थे, कुल सिक्के कितने थे, चार तीन सात दो नौ, तो नौ की वैल्यू मैं सीधे से निकाल दूंगा तो कितनी आ जाएगी, एक की वैल्यू चालीस है तो नौ की वैल्यू नौ चौका छत्तीस, तीन सौ साठ जो है टोटल सिक्के मेरे पास थे। तो यही तीन क्वेश्चन इसमें वो क्वेश्चन में पूछ सकता है, ठीक है गाइज। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी टाइप का। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में अब आपको थोड़ा सा फास्ट करना है तो आप कैसे देखेंगे, सबसे पहले आप देखिए कि नब्बे रुपए गिवन है, अगर रुपए गिवन है तो कौन सा टाइप है, टाइप वन। तो अब टाइप वन है तो अब आप क्या देखिए सीधे से ratio देखिए टू थ्री फाइव जो ratio गिवन है, अब वो ratio किसका है, पचास पैसे का, पच्चीस पैसे का और दस पैसे का। तो अब आप क्या कीजिए इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, सौ पैसे, पच्चीस तिया पिछहत्तर पैसे, दस पचे पचास पैसे। तो टोटल पैसे मेरे पास कितने हो गए, सौ, एक सौ पचास और पिछहत्तर, दो सौ पच्चीस पैसे मेरे पास टोटल हो गए, ठीक है। और सवाल में कितने हैं, नब्बे रुपए हैं। रुपए को कन्वर्ट कीजिए पैसे में, दो जीरो आ गए और, ठीक है। तो एक की वैल्यू निकालिए, तो देखिए ये किससे कट जाएगा, नौ से ये कट जाएगा, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह और चार नौ बना पैंतालीस, ठीक है। तो नौ से कट गया ये पच्चीस, पच्चीस से कट जाएगा सौ, तो पच्चीस चौके सौ, तो एक की वैल्यू फिर से देखिए कितनी आ गई, चालीस, ठीक है। एक की वैल्यू आ गई आपके पास चालीस। तो अब आपसे क्वेश्चन में किसका पूछा गया, पच्चीस पैसे के सिक्के पूछे गए, तो पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं, तीन, तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चालीस थी एक सौ बीस, ठीक है। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन को कितनी आप फास्ट कर सकते हैं, बस आपको क्या पता होना चाहिए कि टाइप आपको देखना है। अगर आपके क्वेश्चन में क्या है, रुपए गिवन है, तो वो सीधे से आपका कौन सा हो गया, टाइप वन, टाइप वन हो गया, तो आप सीधे से ratio लिखिए, ratio देखिए किन पैसों का है। देखिए हमेशा ऐसा नहीं होगा कि एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे, देखिए जैसे यहाँ पे क्या है, पचास पैसे पच्चीस पैसे और दस पैसे में था वैल्यू, ठीक है। तो ये वैल्यूज वो चेंज कर सकता है, जरूरी नहीं पचास पच्चीस और दस में ही रखे, वो पैंतीस पंद्रह किसी में भी रख सकता है, ठीक है। तो आप उस चीज को आप समझ लीजिए कि कैसे आप उसको जल्दी से सॉल्व करेंगे, ठीक है गाइज। नेक्स्ट देखते हैं इसी टाइप का एक और क्वेश्चन। अब जैसे कि ये क्वेश्चन है, इसमें क्या कह रहा है कि एक बॉक्स में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे वाले सिक्के हैं जो कि अनुपात में आठ अनुपात पाँच अनुपात तीन में है। यदि बॉक्स में कुल धनराशि एक सौ बारह रुपये पचास पैसे हो, देखिए इस बार धनराशि उसने कैसी कर दी, धनराशि दी है तो कौन सा है, टाइप वन है मेरे पास, तो अब मुझे प्रॉब्लम कोई भी नहीं है। आठ अनुपात पाँच अनुपात तीन में हो गया, ठीक है। वैल्यूज किसकी किसकी, एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे की, तो ये क्या है, सौ पैसे पचास पैसे और पच्चीस पैसे की। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा तो कितना आ गया, आठ सौ पैसे, पचम पच्चीस ढाई सौ पैसे और पच्चीस तिया पिछहत्तर पैसे। तो देखिए ये टोटल कितना हो गया, पाँच सात पाँच बारह के दो हासिल लगा एक, आठ दो दस और ग्यारह, तो ग्यारह सौ पच्चीस पैसे मेरे अकॉर्डिंग होने चाहिए। लेकिन सवाल में देखिए कितना कहा गया है, एक सौ बारह रुपये पचास पैसे। तो एक सौ बारह रुपये को मैं पहले तो कन्वर्ट कर लूँ पैसे में, तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार दो सौ और पचास पैसे, तो ये कितना हो जाएगा टोटल, ग्यारह हजार दो सौ पचास पैसे है थे उसके पास टोटल। तो मेरे अकॉर्डिंग ग्यारह सौ पच्चीस पैसे होने चाहिए थे, सवाल में कितने हो रहे हैं, ग्यारह हजार दो सौ पचास, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, दस, ठीक है। एक की वैल्यू आपके पास दस आ गई। तो अब आपसे पूछा क्या गया, पचास पैसे वाले सिक्के बताने, तो पचास पैसे वाले सिक्के कितने थे, पांच सिक्के थे, तो पांच की वैल्यू मुझे निकालनी है, तो पांच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पचास आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन इसमें पूछ सकता है कि क्या हो सकता है, पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी होगी, तो वो भी मैं इसमें सीधे से निकाल दूंगा। तो ये तो क्वेश्चंस थे टाइप वन के फ्रेंड्स, ठीक है। अब कुछ टाइप टू के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में अंतर आप देखिए स्टार्ट में ही देख लेंगे, उसमें सीधे से उसने सबसे पहले क्या बोला है कि तीन सौ अठहत्तर सिक्के, ठीक है। क्वेश्चन में क्या है, सीधे से उसने क्या बोला है कि नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हैं, थ्री सेवेंटी एट, आपको नंबर ऑफ कॉइन्स दिया है, इस बार रुपीस उसने नहीं दिया है। तो ये चीज आप देख के कैसे समझ गए कि ये टाइप सेकंड है। सेकंड टाइप को आप कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए वो भी आराम से समझ लेते हैं। देखिए तीन सौ अठहत्तर उसके पास टोटल कॉइन्स हैं। तो मेरे पास अगर मुझे पता चल जाता है ratio से कॉइन्स कितने निकल आएंगे तो उसको मैं बराबर कर देता 378 के, तो मेरा ratio आ जाता और उससे मैं सॉल्व करके सिक्कों की संख्या निकाल लेता। तो सबसे पहले तो चलिए वो देख लेते हैं कि उसके पास कौन-कौन से सिक्के हैं। तो उसने बोला कि एक रुपये का है, एक रुपये का एक सिक्का है, एक सिक्का पचास पैसे का है, एक सिक्का पच्चीस पैसे का है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर उसने वैल्यूज का ratio गिवन है। वैल्यू का ratio कितना गिवन है, तेरह, ग्यारह और सात, ठीक है। अब यहाँ पर इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से समझिए आप कि अगर आपको तेरह रुपए चाहिए, वैल्यूज को मैं चलिए रुपए में ही मान लेता हूँ कि अगर ये रुपए में है वैल्यूज, ठीक है, तो ये मैं मान लेता हूँ कि अगर रुपए में है तो एक रुपए के कितने कॉइन्स मुझे चाहिए होंगे। अब यहाँ पे मैं कॉइन्स का ratio निकाल रहा हूँ, देखिए, ठीक है, तो कॉइन्स का ratio निकाल लेता हूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो एक रुपए के अगर मैं तेरह कॉइन ले लूंगा तो मेरे पास तेरह की वैल्यू मुझे मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा कॉइन्स आ गया कि तेरह, एक रुपए वाले तेरह कॉइन्स होंगे। अब ग्यारह रुपए की मुझे वैल्यू चाहिए, उसके लिए पचास पैसे के मुझे कितने कॉइन्स लेने पड़ेंगे, तो पचास पैसे क्योंकि आधा रुपए के बराबर होता है, तो ग्यारह रुपए बनाने के लिए मुझे दुगने चाहिए होंगे, यानी कि बाईस कॉइन्स चाहिए होंगे, तब वो वैल्यू ग्यारह दे पाएंगे, ठीक है। और सिमिलरली अगर मुझे सात वैल्यू चाहिए और पच्चीस पैसे वाले कॉइन्स हैं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका फोर टाइम्स करना पड़ेगा, यानी कि सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस कॉइन्स जब मेरे पास होंगे तब मेरे को वैल्यू कितनी होगी, सात पैसे की होगी, अगर कॉइन्स कैसे हैं, पच्चीस पैसे के हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोग समझ गए। इससे मैंने क्या कर लिया, वैल्यूज से मैंने कॉइन्स का ratio निकाल लिया, ठीक है गाइस। अब मैं क्या करूंगा, मेरे पास वैल्यूज का कॉइन्स का ratio आ गया और मेरे पास ये पता है मुझे कि टोटल कॉइन्स कितने हैं, थ्री सेवेंटी एट। तो अब मैं क्या करूंगा, इजीली इन कॉइन्स को सीधे से एड अप कर देता हूं। तो ये देखिए कितना है, बा-, अट्ठाईस और बाईस ये पचास हो गया और तेरह तिरसठ, तो सिक्सटी थ्री कॉइन्स मेरे पास है मेरे अकॉर्डिंग। लेकिन सवाल में कितना क्या आ गया, थ्री सेवेंटी एट, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए ये कितनी बार जाएगा, छः त्रिक अठारह, छः छः छत्तीस, तो ये छः बार देखिए पूरा पूरा चला जा रहा है। पांच बार में तो तीन सौ के आसपास जाएगा, तीन सौ अठहत्तर है तो छह बार सीधे सीधे चला गया, ठीक है। तो एक की वैल्यू छह आ गई। अब किसकी क्वेश्चन पूछी गई है, पचास पैसों के सिक्कों की संख्या पूछी गई है। तो देखिए कई बार यहाँ पर एक इतना क्वेश्चन करने के बाद भी क्या स्टूडेंट से गलती हो जाती है, वो ग्यारह पे वैल्यू रख देते हैं सिक्कों की संख्या में, जबकि वो तो वैल्यू है, उतने रुपए में वैल्यूज है वो। कॉइन्स का ratio तो यहाँ पर है नीचे जो आपने खुद से निकाला हुआ है। तो अगर कभी भी इस तरह से पूछा जाए कि पचास पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी होगी, तो आप हमेशा बाईस के इक्वेट करेंगे, तो बाईस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छह बार मल्टीप्लाई कर दीजिए, छह दूनी बारह, एक, छह दूनी बारह और एक तेरह, ठीक है। तो एक सौ बत्तीस कॉइन्स जो है आपके पास होंगे किसके, पचास पैसे के, तब जाकर आपका जो टोटल अमाउंट है वो थ्री सेवेंटी एट होगा, ठीक है। तो इस तरह से ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं जब आपके पास पहले क्या हो, कॉइन्स गिवन हो और आपको ratio गिवन हो किसका, वैल्यूज का, इनके मानों का ratio किस अनुपात में है वो गिवन है, ठीक है। तो चलिए इस टाइप के कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी बॉक्स में केवल एक रुपए और पचास पैसे, सिर्फ दो ही आपके पास हैं, एक रुपए है और पचास पैसे के कॉइन्स हैं, और टोटल यहाँ पे देखिए सिक्के हैं 210 सिक्के हैं। ये देखते ही मैंने क्या कहा कि ये टाइप सेकंड है। तो अब मैं सीधे से क्या लिखूंगा, तेरह अनुपात ग्यारह ये किसका है, वैल्यूज का ratio है, तो मेरे कॉइन्स का ratio कितना आ जाएगा, एक रुपए के तो तेरह ही कॉइन लगेंगे और पचास पैसे वाले हैं तो ये दुगने यानी कि बाईस कॉइन लगेंगे। तो टोटल कॉइन्स देखिए कितने हो गए, बीस और दस तीस और तीन और दो पाँच, तो पैंतीस कॉइन्स टोटल मेरे अकॉर्डिंग होने चाहिए। और सवाल में कितने हैं, दो सौ दस, तो एक की वैल्यू निकाल लीजिए। देखिए सात से कट जाएगा, सात पना पैंतीस और सात त्रिक इक्कीस, तो पाँच से ये जीरो कट जाएगा, पाँच दूनी दस, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। ठीक है, एक की वैल्यू सिक्स आ गई। तो उसने क्या पूछा है, एक रुपए वाले सिक्कों की संख्या बताइए। तो एक रुपए वाले सिक्के कितने हैं, तेरह हैं, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तेरह की वैल्यू तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह छंग अठहत्तर। ठीक है, तो इस तरह से मेरे ये क्वेश्चन जल्दी से आसानी से सॉल्व हो गया। तो अठहत्तर सिक्के होंगे किसके, तेरह रुपए, एक रुपए वाले सिक्के कितने होंगे, अठहत्तर होंगे। ठीक है गाइज, इसी टाइप का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन भी सेम टाइप का ही है, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, तो एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे। ठीक है, और क्या कह रहा है कि टोटल सिक्के कितने हैं, टू एट्टी हैं। तो इससे भी मुझे पता चल गया कि ये कौन सा टाइप है, सेकंड टाइप का है। और क्या पूछा है, आठ अनुपात चार अनुपात तीन में है इनकी वैल्यू, इनके मूल्य जो है वो किस अनुपात में है, आठ अनुपात चार अनुपात तीन में है। ठीक है, तो मैं ये तो वैल्यूज का ratio है, तो मैं क्या करूंगा, कॉइन्स का ratio निकाल लूंगा। तो ये कितना आ जाएगा, आठ अनुपात आठ, चार दूना आठ, और यहाँ पर क्या होगा, चार से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ चार तिया बारह। ठीक है, तो टोटल कॉइन्स मेरे अकॉर्डिंग कितने हैं, बारह आठ बीस और आठ अट्ठाईस मेरे अकॉर्डिंग टोटल कॉइन्स है। लेकिन सवाल में कितने हैं, दो सौ अस्सी, तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दस। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पूछी गई, तो पचास पैसे के सिक्के कितने हैं, आठ से यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आठ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अस्सी। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस पेपर में आते रहते हैं, इन क्वेश्चंस को बहुत ही ध्यान से समझ लीजिए फ्रेंड्स। और इसी टाइप पे फ्रेंड्स देखिए, इसमें क्वेश्चन एक तो इसी तरह से पूछ सकता है, या फिर वो क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, उसमें हो सकता है वो क्या करे कि आपको ये ratio भी ना देकर इसके लिए भी लैंग्वेज दे देगा। इसके लिए लैंग्वेज कैसे दे सकता है, इसी क्वेश्चन को देखिए समझ लेते हैं कि वैल्यू में जैसे यहाँ पे अनुपात क्या है, आठ अनुपात चार अनुपात तीन गिवन है, इसकी जगह हो सकता है वो क्या कह दे कि जो मूल्य है पचास पैसों की संख्या का, जो पचास पैसे के सिक्कों का जो मूल्य है वो पच्चीस पैसों के सिक्कों के मूल्य से चार गुना है, और जो एक रुपए के सिक्कों का मूल्य है वो पचास पैसे के सिक्कों के मूल्य का दो गुना है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को मैंने सॉल्व करना आपको प्रीवियस ratio and proportion के लेक्चर्स में सिखाया है कि पच्चीस पैसे से पचास पैसे कितना चार गुना है, तो इसकी वैल्यू अगर एक होगी तो इसकी चार होगी, और एक रुपए के सिक्कों की संख्या पचास पैसों के मूल्यों से दुगनी है, तो यहाँ पे अगर इसकी चार है तो इसकी कितनी हो जाएगी, आठ। तो देखिए इस तरह से आपको ratio भी हो सकता है, वो पेपर उसी क्वेश्चन में ही ratio निकालने के लिए भी हो सकता है अलग से लैंग्वेज दे दे, तो थोड़ा सा क्वेश्चन उस तरह से डिफिकल्ट भी बना सकता है। लेकिन हम लोग बेसिक इसी तरह से इन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है गाइज।